वर्तमान समय में दिवाली का तिवार नजदीक है और इसलिए हम और सियो मैडम दोनों लोगों ने कई दुकानों को चेक भी कर रहे हैं और इसी समय हमें ख़बर मिली कि एक जगह कहीं पर अवैद भंडारन किया जा रहा है तो सियो मैडम और हम दोनों लोग यहां मौके पर आए और यहां काफी मात्रा में अवैद भंडार किया हुआ लगभक 100 किलो से अधिक कह सकते हैं अभी उसका आकलन जब पूरा निकल के आएगा तब हो पाएगा और इतना अवैद भंडारन जो विस्पोटक सामागरी का किया लाइसेंस कोई प्राप्त नहीं हुआ है जो यह भंडार करने वाला बेक्ती है वो यहां पर खिराए पर रहता है तो इनके परिवार के गवारा बताये गया कि यह हरिद्वार गया हुआ है और हम लोग अभी ट्रेस कर रहे हैं उसको बुलाया गया है तो वह आ जाएगा त जांच को पर आगामी जोखा रहे हैं हाँ हाँ एक CFO ने अपनी एक अलग टीम बना रखी है वो अपनी गोपनी जांच भी कर रहे हैं और साथ-साथ CFO CEO मैडम और हम लोग प्रतिदीन दो तीन दुगानों का टार्केट लेके चलते हैं और यह सभी दुकानों की जांच करत जिनके मकान में क्यादा रहता है परविर अगरवाल उनकी मकान में हम लोग ने सुचना पर दबिश दाली चकिंगी तुवा पे करिब सव क्लों से ज्यादा आखा अगा अवेद बंडारन परागों का और अभी वो महुद महीं है परविर नहीं है उनके पास पोई लाजिस जो कल को दो हमान